इवो Y19 Call Forwarding Setting नमस्कार दोस्तों स्वागर है आप सभी का तेकी राच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि Call Forwarding Setting आप कैसे कर सकते हैं वीवव फोन के अंदर पर ठीक है तो यह दोस्तों आपको जानना है Call Forwarding Setting यहाँ पर आपको कैसे सेट करना है कैसे आपको जो है वो सेटिंग मेलेगा कहाँ पर आपको जाना है तो वह सब के लिए दोस्तों ये वीडियो आप जरूर देख लीजगा इस वीडियो को देखने के बार आपको आ जाएगा Call Forwarding Setting करने के लिए ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों क्या क्या प्रोसेस है चलिए देखते हैं लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा सारी सार्य यदि आपको ओनलाइन से पैसा कामा ना है उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रहा है आप जाके चेक आउट कर सकते है और किसी भी प्रॉब्लम के रिगारिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेसेज कर दीजगा तो चलिए वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं सबसे पेले तो दोस्तो हमें यहाँ पर क्या करना होगा हमें दोस्तो जाना है अपने डाइलर में थेखे कोऊल के ऑप्शन पर उसमें जाने के बाद दोस्तो आपको नमबर्स वगड़ा यापर शोग करेगा तो यहाँ पर है call forwarding, यह है दोस्तों sim 1 के लिए और नीचे में हैं आपके sim 2 के लिए, ठीक है, तो चलिए sim 2 1 पर ही डेख लिटे, call forwarding पर मैंने click किया, अभी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते, call forwarding का setting, call settings error बता रहे, कोई डिकर नहीं है आपर, तो आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, always forward का option आपको मिल जाते हैं, ठीक है, always forward, तो यहाँ पर click करके दोस्तों आप जो है, number को add कर दीजेगा, जिस number पर आप call forward करना चाहते हैं, तो जब आप busy रहेगा, तब आप यहाँ पर call forwarding use कर सकते हैं, उसके बाद जब answer नहीं होगा, ठीक है, तो उसमें भी call forwarding आप add कर सकते हैं, तो number यहाँ पर add करके turn on कर दीजेगा, उसके बाद आते हैं, when unreachable, तो यहाँ पर भी दोस्तों same process है, ठीक है, तो आपको दोस्तों कौन सा future use करना है, वो आप पर depend करते हैं, आप always forward what per rate set करना चाते हैं या या ठीक है, जब आपका बिजी आते हैं, जब आपका phone unanswered हो जाते हैं, या ठीक है, तो उसमें दोस्तों केसे केसी करके आप जो है यहाँ पर setting को use करना हैं, वो आपर ही depend करते हैं, ठीक है, तो जो भी दोस्तों future आपको use करना है, 4 future आपको मिल जाते यहाँ पर आप देख सकते हैं तो चार फीचर में से दोस्तों कौन सा आपको यूज करना है बस आप उसमें क्लिक करें यहाँ पर नमबर एट कर दें उसके बाद टर्ण ओन पर क्लिक कीजिए तो टर्ण ओन पर क्लिक करने के बाद कौल फोरवाडिंग शूरू हो जाएगा ठीक है तो बस दोसों यह है कौल फोरवाडिंग का सेटिंग वीडियो अच्छा लगवा वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें आज के लिए बस इतने टैंक्स फोर आचिंग